Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 22 का application form स्टार्ट हो चुका है। इसको आपने बड़ी ही सावधानी से फिल करना है। हर साल इसके पैटर्न में कुछ ना कुछ चेंज होता रहता है, यानी कि परफॉर्मा चेंज होता रहता है। इस बार भी कुछ परफॉर्मा चेंज हुआ है। पिछले साल ये दो पार्ट में फिल किया गया था, लेकिन अब की बार ये फाइनल अभी इसी एक ही पार्ट में होगा, मतलब कंप्लीट अभी ही आपको फिल करना है, बाद में इसमें कोई भी पार्ट आपको फिल नहीं करना है। तो जो भी आपको ट्वेंटी टू का application form फिल करना है वो अभी इसी समय करना है। तो मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सारे स्टेप्स बताऊंगा, तो उसको आप फॉलो करते हुए फॉर्म फिल करें ताकि किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो। जहां पर आपको प्रॉब्लम आएगी वहां भी मैं उसका सॉल्यूशन बताऊंगा, किस प्रकार से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं इसके बारे में भी हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आपको NEET dot N T A dot nic dot in की वेबसाइट पर विजिट करना है। registration के लिए आपको यहाँ पर दो जगह लिंक मिलेंगे, एक ही ऊपर ही ऊपर मिल जाएगा registration for NEET UG twenty two का, और इसमें आप नीचे देखेंगे कैंडिडेट एक्टिविटी, यहाँ पर भी registration for NEET UG twenty two का लिंक मिल जाएगा। मैं आपको यहाँ बता दूं कि आप अपने मोबाइल या लैपटॉप से भी घर बैठे इसको कर सकते हैं। मैं आपको इसमें पूरा गाइड कर दूंगा। तो इसमें आपको यहाँ पर क्लिक करना है registration for NEET UG twenty two पर। तो ये एक एक्सटर्नल वेबसाइट पर लिंक पहुंच जाता है, ये भी एनटीए की वेबसाइट ही है, एग्जामिनेशन सेक्शन की ये वेबसाइट है। तो इसमें हम सबसे पहले registration कर रहे हैं तो न्यू registration पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर स्टेप टू अप्लाई ऑनलाइन वाले में नीचे न्यू registration का ऑप्शन है। हमने अगर न्यू registration किया है तो इस पर क्लिक करेंगे, या फिर हमने registration ऑलरेडी कर दिया है तो एप्लीकेशन नंबर फिल करके, पासवर्ड फिल करके, यहाँ पर सिक्योरिटी पिन फिल करने के बाद में साइन इन पर क्लिक कर देंगे तो आगे फॉर्म प्रोसीड हो जाएगा। लेकिन हम यहाँ पर न्यू registration ही कर रहे हैं तो न्यू registration पर क्लिक करेंगे। अब ये फॉर्म तीन स्टेप में फिल किया जाएगा। सबसे पहले registration होगा, उसके बाद application form की डिटेल्स आपको फिल करनी है, उसके बाद में fees का पेमेंट करना है, उसके बाद कंफर्मेशन पेज आ जाएगा और आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा, इसमें कोई कमी नहीं रहेगी। एप्लीकेशन fees की बात करें तो ये मैं कल के वीडियो में बता चुका हूं। ये जनरल कैटेगरी के लिए 1600 है और इसमें E W S O B C के लिए 1500 है, एस सी एस टी के लिए 900 रुपीज़ है इसमें fees. इसके बाद में क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। यहाँ check box I have downloaded वाले चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद में क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए गए हैं, आप ये पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो मैं साथ साथ ये इंस्ट्रक्शंस आपको बताते बताते भी जाऊंगा। अब इसमें सबसे पहले हम registration करेंगे।
तो इसमें registration का विंडो ओपन हो जाता है। जैसे ही आप न्यू registration पर क्लिक करके इंस्ट्रक्शंस के चेक बॉक्स पर क्लिक करके क्लिक करेंगे आगे तो इस प्रकार से registration का फॉर्म ओपन हो जाता है। इसमें कैंडिडेट नेम लिखना है, आपने अपना नाम लिखना है जो आपकी टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग है। उसके बाद में फादर नेम लिखना है, मदर नेम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। ये सारा आपने टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही लिखना है। मैं फिर से बता देता हूं, टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही यहां पर लिखना है। इसके बाद में आपने जेंडर फिल करना है, नेशनलिटी फिल करनी है, इंडिया या फिर आपका एनआरआई से अप्लाई करना चाहते हैं। इसके बाद में आइडेंटिटी टाइप, मतलब कि आपके जो आइडेंटिटी टाइप यानी कि इसमें क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड हो सकता है जो बोर्ड द्वारा इश्यू हो, इलेक्शन कार्ड हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है, राशन कार्ड जिसमें आपकी फोटो लगी हुई हो वो हो सकता है। इसके बाद में बैंक पासबुक हो सकती है जिसमें फोटो लगी हो आपकी, या फिर any other valid government ID भी हो सकती है, जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया। तो इस प्रकार से आप यहां पर उसका टाइप चुन सकते हैं। अगर आप आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी कार्ड या फिर पैन कार्ड वगैरह चुनना चाहते हैं तो इसमें अदर्स में क्लिक करके यहाँ पर नीचे आइडेंटिफिकेशन नंबर लिखना है, वो यहाँ पर आप फिल कर दें। इसके बाद में आप अपना एड्रेस लिखना है। एड्रेस में सबसे पहले आपने यहाँ पर एड्रेस में ये लोकलिटी वगैरह, कंट्री, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड नंबर, इसके बाद में आपने अपने मोबाइल नंबर देने हैं। अब यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देना है। तो मैं आपको यहाँ पर क्लियरली बता देता हूं कि आपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वही देना है जो आपका बिल्कुल फंक्शनल है, बाद में भी फंक्शनल रहेगा, क्योंकि जब आप एमसीसी की counseling के लिए अप्लाई करोगे तो इसी मोबाइल और ईमेल पर ओटीपी आने के बाद ही आप counseling के लिए फॉर्म अप्लाई कर पाओगे, उसमें चेंजिंग का कोई ऑप्शन नहीं रहता है। तो आपको यहां पर बड़े ही ध्यान से मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वही देना है जो फंक्शनल है। ये बंद मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वगैरह आपने नहीं देनी है, नहीं तो बाद में आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। इसके बाद आपने परमानेंट एड्रेस देना है। परमानेंट एड्रेस आपका प्रेजेंट एड्रेस से सेम है तो चेक बॉक्स पर टिक कर दें, आपको फिल करने की जरूरत नहीं है। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस अलग है, परमानेंट एड्रेस अलग है तो अलग अलग दे दे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
इसके बाद आगे चूज पासवर्ड। पासवर्ड आपको यहाँ पर 8 से 13 करेक्टर का पासवर्ड चूज करना है, जिसके अंदर अल्फाबेट हो, कैपिटल लेटर हो एक, बाकी स्मॉल लेटर हो, एक न्यूमेरिक वैल्यू हो जैसे 1 2 3 4, इसके बाद में एक स्पेशल साइन हो जैसे at the rate of dash या फिर डॉलर साइन, इस प्रकार का। तो ये कॉम्बिनेशन होना चाहिए पासवर्ड का। मैं जैसे आपको बता देता हूं कि जैसे कि अगर किसी कैंडिडेट का नाम गणेश है तो जी बड़ा लिख के N A N E S H छोटा लिख के एट द रेट ऑफ और फिर 2023 या कुछ भी इस प्रकार का पासवर्ड चूज किया जा सकता है। ये मैं आपको हिंट दे रहा हूं एक। इसके बाद में जो आपने पासवर्ड चूज किया है वही नीचे आपने कंफर्म पासवर्ड में लिखना है। इसके बाद में आपने सिक्योरिटी पिन डालनी है। ये सिक्योरिटी पिन तब काम आता है जब आप अपने पासवर्ड भूल जाते हैं और फिर फॉरगेट करना चाहते हैं, तो उस समय ये काम में आता है फॉरगेट पासवर्ड के लिए सिक्योरिटी जो आपका आंसर है वो। इसका हम ड्रॉप डाउन करते हैं तो इसमें चार सिक्योरिटी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उसका आपने नीचे आंसर देना है। सबसे पहले पूछा है which is the website you really visit, यानी कि आप जिस वेबसाइट पर विजिट करते हैं उसका नाम लिख दें, या फिर आपका जो ये फर्स्ट स्कूल नेम है वो लिख दें, या आपका थर्ड ऑप्शन है नेबर्स पेट नेम लिख दें, या फिर आप कौन सी, आपकी कौन सी बुक फेवरेट है। तो इनमें से चारों में से कोई सा ऑप्शन चूज करके नीचे इसका आंसर लिख दें जो नीचे बॉक्स दिया गया है। इसके बाद में सिक्योरिटी पिन डालें। सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में इसमें सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में सबमिट करना है आपको। तो आप जैसे ही सबमिट करोगे तो इस प्रकार से एक आपके सामने पॉपअप विंडो शो हो गया, जिसके अंदर ये लिखा जाएगा कि ये आपका जो registration फॉर्म है, अगर आपको इसमें एडिट करना है तो एडिट registration फॉर्म पर क्लिक करना है। अगर इसको सबमिट करना है तो आपके मोबाइल में ओटीपी आएगा, उसके बाद में वो ओटीपी देने के बाद आप इसको सबमिट कर सकते हैं। तो ये registration का प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब मैं यहां पर इसको एडिट नहीं करना चाहता, अगर एडिट एडिट करेंगे तो बैक में फिर वापस उन्हीं स्टेप्स में चले जाएंगे जो मैंने आपको पहले बताया है ये स्टेप्स। मैं यहाँ पर फाइनल सबमिट करना चाह रहा हूं, मेरे मोबाइल पे ओटीपी आएगा। उससे पहले यहाँ पर ये डिटेल वेरीफाई के चेक बॉक्स दिए गए हैं। My name मैंने चेक कर लिया है, फादर नेम चेक कर लिया है, mother name, date of birth, gender, address, mobile number, email ID. ये आप चेक भी कर लें, जो आपने फिल किया है उसको एक बार फिर चेक कर लें। चेक करने के बाद में इन चेक बॉक्स में टिक कर दें।
इसके बाद में नीचे I agree पर टिक करके सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। तो जैसे ही आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पर फिल करना है और फिल करने के बाद आपका जो registration का स्टेप्स है वो कंप्लीट हो चुका है और इस प्रकार का इंटरफेस आएगा जिसमें registration डिटेल कंप्लीटेड लिखा होगा, application form इनकम्प्लीट और fees इनकम्प्लीट लिखा होगा। अब यहाँ पर आपको आगे कंप्लीट application form पर क्लिक करना है। आप यहाँ नीचे भी कर सकते हैं या लेफ्ट साइड में एक्टिविटीज लिखा है उस पर भी application form पर क्लिक कर सकते हैं। जो आपका स्टेप कंप्लीट हो जाता है लेफ्ट साइड में एक्टिविटीज में, उसमें टिक लगा हुआ आ जाता है। तो यहाँ पर registration डिटेल्स कंप्लीट होगी तो registration डिटेल पर यहाँ टिक लगा हुआ आ गया है। अब यहाँ पर application form पर हम क्लिक करेंगे या फिर आगे कंप्लीट application form पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही application form पर क्लिक करेंगे आगे का स्टेप इस प्रकार से आ जाता है। application form के जो स्टेप्स हैं आपके वो हैं contact details, personal details, Aadhaar details, इसके बाद में apply for exam centre details, qualification details और इसके बाद एडिशनल डिटेल्स, डॉक्यूमेंट्स अपलोड और फाइनल सबमिट। ये सारे के सारे जो स्टेप्स हैं वो application form के स्टेप्स हैं। तो इसमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो कंप्लीटेड हो चुका है, हमने registration के टाइम में ये दे दिया है। अब हमने यहाँ पर पर्सनल डिटेल फिल करना है। पर्सनल डिटेल में जो डिटेल हमने पहले फिल कर रखी है वो ऑलरेडी इनके बॉक्स में आ जाएगी। अब हम बाकी डिटेल्स जो नहीं आ रही है वो डिटेल्स यहाँ पर फिल करेंगे। तो आपने स्टेट लिखना है जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास की है, वो स्टेट देना है। इसके बाद में कैटेगरी देनी है अपनी। मैं आपको बता दूँ कि कैटेगरी आप वही दें जो आपकी एक्चुअल कैटेगरी है। ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट जो एनसीएल से हैं, ओबीसी के और सेंट्रल लिस्ट में ओबीसी में आते हैं, तभी आपको ओबीसी देना है, अदरवाइज जनरल फिल कर दें। आपको यहाँ पर कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। तो आप सबसे पहले कैटेगरी सर्टिफिकेट बनवा लें। जिनके पास में बना हुआ है उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम के टाइम में नया भी बन जाएगा। लेकिन जिनको थोड़ा सा डाउट है कि मैं किस कैटेगरी में आता हूं, क्या मेरा सर्टिफिकेट बन पाएगा या नहीं बन पाएगा, तो आप पहले कैटेगरी सर्टिफिकेट बनवा लें, उसके बाद में इसको अपलोड कर दें कैटेगरी सर्टिफिकेट को। अभी आपके पास में काफ़ी टाइम है तो आप कैटेगरी सर्टिफिकेट बनवा के इसको अपलोड कर सकते हैं।
इसके बाद में इसके बाद में इसमें अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट आते हैं तो यहाँ यस करना है, अदरवाइज नो करना है। डायबिटीज़ कैंडिडेट है तो यस करना है, अदरवाइज नो करना है। इसके बाद में इसमें आपकी जो रेजिडेंशियल प्लेस है वहाँ वो लिखनी है इसमें, और इसमें फैमिली इनकम लिखनी है। इसके बाद फैमिली इनकम लिखने के बाद अगर आप माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं तो इसमें यस देना है और इसमें कंट्री देना है, कौन से कंट्री के आप रहने वाले हैं। इसके बाद नीचे इसमें एक ऑप्शन दिया गया है कि नीट 22 में ड्रेस कोड अगर आप पहन के जाना चाहते हैं, अगर आप ड्रेस कोड के विपरीत पोशाक पहनने का इरादा रखते हैं, विपरीत पोशाक का मतलब हो गया बुर्का वगैरह हो गया, पगड़ी हो गया, तो इस प्रकार से अगर आप पहनना चाहते हैं तो इसमें यस कर दें, अदरवाइज इसमें नो करें। अगर आप पहनना चाहते हैं तो यस करें, अदरवाइज नो करें। यानी कि जो ड्रेस कोड है उसके अगेंस्ट आप दूसरी अपनी पारंपरिक जो पोशाक है वो पहनना चाहते हैं तो यस कर दें। इसमें इसमें आप मोड ऑफ प्रिपरेशन कैसे कर रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, कोचिंग ले रहे हैं, ये आप इसमें लिख दें, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। आ, नीचे आपने सिक्योरिटी पिन डाल के सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके पर्सनल डिटेल फिल हो गई, यहाँ पर टिक का निशान आ गया। अब आपने आधार डिटेल्स डालनी है यहाँ पर, तो आपके पास में आधार कार्ड है तो इसमें यस करें, अदरवाइज नो कर दें। जब इसमें आप यस करेंगे तो इसमें आपको आधार का जो इसमें दे रखा है कि आप क्या आधार कार्ड शेयर करना चाहते हैं, तो इसमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं। ये ऑप्शन आप रीड करने के बाद में इसमें क्लिक कर दें। वैसे आधार नंबर शेयर करने से कोई प्रॉब्लम होती नहीं है। ऐसी डिक्लेरेशन पर चेक बॉक्स पर टिक करने के बाद में सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर दें। इसके बाद में आप आपका ये आधार डिटेल का जो स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। आगे apply for exam centre details डालनी है आपको, तो आपका वो स्टेट आएगा जिसके आप रहने वाले हैं, तो उस स्टेट के चार सिटी आपको एग्जाम सिटी यहाँ चूज करने हैं। और इसके बाद में जो फादर की ऑक्यूपेशन है वो डालनी है, क्वालिफिकेशन डालनी है, ऐसे ही मदर की। इसके बाद सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में सेव एंड सबमिट पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे इसमें एग्जाम सेंटर की डिटेल्स आपकी फिल हो चुकी है। इसके बाद में आपको आगे क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालनी है। यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल्स में आपको टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ की डिटेल्स डालनी है। तो सबसे पहले टेंथ की डिटेल डालनी है। तो यहाँ पर आपको पास स्टेटस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो टेंथ की डिटेल में यहाँ पास ही लिखा हुआ आएगा। इसके बाद में कौन से ईयर में पास किया है वो देना है। क्वालिफाइंग एग्जाम के अंदर टेंथ ऑलरेडी लिखा हुआ आएगा। स्कूलिंग का स्थान लिखना आपने रूरल में है या अर्बन में है।
इसके बाद में आप कॉलेज या स्कूल का नाम लिखना है और इसमें कौन से स्टेट में आपने पास की है वो लिखना है और इसमें डिस्ट्रिक्ट लिखना है और स्कूल बोर्ड लिखना है, कौन से बोर्ड से पास किया है, बिहार बोर्ड से है, राजस्थान बोर्ड से है। इसके बाद में आपने एग्जामिनेशन का रिजल्ट किस मोड में है, परसेंटेज में है, तो यहाँ पर आपको मैक्सिमम मार्क्स वगैरह लिखना है, ऑब्टेन मार्क्स लिखना है, परसेंटेज अपने आप आ जाएगी। अगर इसमें सीजीपीए है तो सीजीपीए आपने लिख देना है। नीचे रोल नंबर लिखना है, स्कूल का नाम और एड्रेस लिखना है। इसके बाद में पिन कोड लिखना है स्कूल का। मैं यहाँ पर बता देता हूँ, काफ़ी बच्चे यहाँ पर पिन कोड के लिए परेशान होते हैं, स्कूल का पिन कोड क्या होगा। तो ये पोस्टल एड्रेस होता है, जो डाकघर का एड्रेस होता है वो पोस्टल एड्रेस होता है, वही आपको फिल करना है। तो इस प्रकार से टेंथ की आपने डिटेल देनी है। अब बात करते हैं इलेवेंथ की डिटेल की। ये पिछले साल भी काफी स्टूडेंट को प्रॉब्लम आई थी, क्योंकि कोरोना में जो बच्चों को प्रमोट किया गया था उनके पास में इलेवेंथ का सर्टिफिकेट नहीं था, तो यहाँ पर उनको प्रॉब्लम आ रही थी। तो उनको ज़्यादा अभी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जिनके पास में सर्टिफिकेट नहीं है, इसमें पास स्टेटस में यहाँ पर एन ए नोट एप्लीकेबल कर सकते हैं। नोट एप्लीकेबल करेंगे तो इलेवेंथ की यहाँ पर आपको डिटेल फिल करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपके पास में इलेवेंथ का सर्टिफिकेट है, आपके पास मार्क्स वगैरह की डिटेल है, तो इसमें पास्ट करेंगे तो आप सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर देनी है। जिस प्रकार से आपने डिटेल्स दी थी, टेंथ की डिटेल दी थी, उसी प्रकार से आपने इलेवेंथ की डिटेल्स भी आपने देनी है यहाँ पर। अब बात करते हैं ट्वेल्थ की डिटेल की। तो ट्वेल्थ की डिटेल में अगर इसमें पास स्टेटस में दो प्रकार के ऑप्शन आते हैं, एक होता है पास्ट और एक होता है अपीयरिंग। अगर आप इस साल ट्वेल्थ की एग्जाम दे रहे हैं तो अपीयरिंग करना है, अदरवाइज पास्ट करना है। पास्ट करेंगे तो आपने वही सारी डिटेल देनी है जो मैंने टेंथ की डिटेल आपको बताई थी इसमें। इसके अलावा अगर आप इसके अंदर ये पास्ट करते हैं तो आपको क्वालिफिकेशन कोड दिया जाएगा, यानी कि दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात तक। तो इसका मैं अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अपेयर हैं तो उनके लिए कोड वन लगता है, पास्ट के लिए टू लगता है, लेकिन उसके साथ भी कंडीशन है, जैसे किसी ने बीएससी कर रखा है, किसी ने कहीं admission ले रखा है, तो उसका मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा कोड का कि कौन सा कोड देना है। ज़्यादातर कोड टू ही दिया जाता है इसमें। इसके बाद में ये आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स कंप्लीट हो गई है। इसके बाद आपने एडिशनल डिटेल्स डालनी है। अगर आपने नीट यूजी का पहले एग्जाम दिया है तो या आ, कितनी बार दिया है, जन्म स्थान देना है और ये डिटेल आपने एडिशनल डिटेल में डालनी है तो ये डाल दें। और इसके बाद में सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में सेव एंड नेक्स्ट कर दें। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, अगर आपने एग्जाम दे रखा है नीट का तो आपसे पूछेगा कितने अटेम्प्ट दिया है, क्या है, तो आप यहाँ सारी डिटेल डाल सकते हैं।
अभी इस पर्सनल डिटेल में नेक्स्ट स्टेप आता है डॉक्यूमेंट्स अपलोड का। यहाँ पर आपके जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे, यहाँ छह प्रकार के डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे कैटेगरी वाले कैंडिडेट के लिए, और जो जनरल कैटेगरी के हैं उनके लिए पांच प्रकार के डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड होंगे। तो एक तो पासपोर्ट साइज का फोटो आपने यहाँ पर अपलोड करना ही है। पासपोर्ट साइज के फोटोग्राफ का जो बैकग्राउंड होगा वो वाइट बैकग्राउंड होगा, नीचे स्टूडेंट का नाम लिखा जाएगा और जिस तारीख को फोटो ली गई है वो डेट वहां पर लिखी जाएगी। तो इस प्रकार से आप पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ यहां पर बनवाकर अपलोड कर दें। पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ जो फोर इंटू सिक्स होता है वो भी आपने यहाँ अपलोड करना है, तो वो भी अपलोड कर दें। उसका भी सेम वही रहेगा, उसमें वाइट बैकग्राउंड रहेगा, स्टूडेंट का नेम रहेगा और जिस तारीख को फोटो लिया गया है उसकी डेट होगी। तो इस प्रकार से आप पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ भी अपलोड कर दें। अब यहाँ पर आपको एक बाएं और दाएं हाथ की अंगुलियों और अंगूठे का निशान ये आपको यहाँ पर अपलोड करना है। पिछले साल तक सिर्फ लेफ्ट हैंड का ही होता था, अभी इस बार आपको पूरा का पूरा लेफ्ट हैंड के फिंगर और थंब और ऐसे ही राइट हैंड के फिंगर और थंब आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। तो इसके लिए अपलोड करने के लिए आप इंक पैड ले लें। इंक पैड में लेफ्ट हैंड की सारी अंगुलियां और अंगूठा वो एक बार प्रेस कर ले, इसी प्रकार से राइट हैंड भी प्रेस कर ले और एक वाइट पेज लेकर के उस पर लेफ्ट हैंड की सारी अंगुलियां और अंगूठा और राइट हैंड का भी सारे फिंगर और थंब आप उस पर प्रेस करके उसको स्कैन करके अपलोड कर दें। लास्ट में मैं उसका ये बता दूंगा कि कैसे आपने अपलोड करना है, वो आपको मैं यहाँ पर ये प्रीव्यू बता दूंगा। इसके बाद में इसके बाद में आपने कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तो कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड के लिए मैंने पहले ही बता दिया है कि आप अपने कैटेगरी का सर्टिफिकेट बनवा लें। अभी आपके पास में टाइम है, वो बनवा करके अपलोड कर सकते हैं, या आपके पास में पिछले साल का है तो वो भी अपलोड कर सकते हैं। बाद में एक रिजल्ट के बाद में आप नया बनवा सकते हैं। इसके बाद में दस टेंथ की आपको यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, तो टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड कर दें। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनकी मार्कशीट में ही सर्टिफिकेट होता है, तो वो मार्कशीट अपलोड कर दें। आजकल तो मार्कशीट में ही सर्टिफिकेट आ रहा है। अब जो आपने फोटो और ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, वो जैसे ही आप चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पूरा का पूरा फोटो वगैरह वो आ जाएगा। इसमें अपलोड ओरिजिनल का ऑप्शन दिया गया है नीचे, इस पर क्लिक करके डन पर क्लिक कर दें तो आपकी फोटो और ये सारा सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। तो ये अपलोड होने के बाद आप इसको फाइनल सबमिट करने के लिए फाइनल सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास में प्रीव्यू आएगा।
Review page, online application form का पूरा प्रीव्यू आएगा। एक बार फिर से पूरी डिटेल आप चेक कर लिए। यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल चेक करने के बाद एक एक डिटेल्स आपने बारीकी से चेक करना है और फिर नीचे इसमें डिक्लेरेशन में आपने ये चेक बॉक्स दे रखे हैं, my name, father name की, ये मैंने सारे चेक कर लिए हैं। और फिर I agree पर क्लिक करके फिर फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन का जो नीचे टेप दिया गया है उस पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका application form है वो बिल्कुल यहाँ पर कंप्लीटेड हो चुका है और सबमिट भी हो चुका है। लेकिन आप registration fees डिपॉजिट करने से पहले इसको एडिट कर सकते हैं। यहाँ ऑप्शन दिया होता है कि एडिट application form, यानी registration fees जब तक आप ये डिपॉजिट नहीं करेंगे तब तक इस फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। इसमें आगे आपके दो ऑप्शन है, वेरीफाई मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। ये आपको वेरीफाई करने हैं। ईमेल आईडी जब तक आप वेरीफाई नहीं करेंगे तब तक ये फॉर्म फिर आप fees डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं। तो मैं तो आपको सलाह यही दूँगा कि ये दोनों आप वेरीफाई कर लें, दोनों पर आपका वो ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद भी यहाँ पर लिखा होगा वेरीफाइड का ऑप्शन लिखा आ जाएगा यहाँ पर। अब आपने आगे fees डिपॉजिट करनी है, तो इसमें fees डिपॉजिट के लिए ऑनलाइन मोड से आप fees डिपॉजिट करेंगे। इसमें प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ये सारा सब कुछ होने के बाद में नीचे तीसरा ऑप्शन फी पेमेंट लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे। ऊपर ही दोनों ऑप्शन पर टिक का निशान आ गया है। यहाँ fees पेमेंट के लिए आप ऑनलाइन मोड से ही fees पेमेंट करेंगे। इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं। मैं आपको बता दूँ कि ये fees है वो नॉन रिफंडेबल है। इसके बाद में आप इसमें नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं और पेटीएम, फ़ोन पे या यूपीआई का जो भी पेमेंट है, फ़ोन पे वगैरह हो गया, इसमें पेटीएम हो गया, इंटरनेट का इंटरनेट का नेट बैंकिंग हो गया, तो इस प्रकार से ऑनलाइन मोड से भी आप इसमें ऑनलाइन मोड से ही करेंगे तो फ़ोन पे, गूगल पे, इनसे भी यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं। ये इसमें इस बार अच्छा ऑप्शन दिया गया है, ये आपके लिए काफ़ी सुविधाजनक रहेगा, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि नेट बैंकिंग वगैरह में, कार्ड पेमेंट में जो पेमेंट है वो फंस जाता है, यानी कि एनटीए के पास पेमेंट पहुँचता नहीं है। लेकिन जो यूपीआई पेमेंट होता है उसमें तुरंत ही हो जाता है, या तो पेमेंट होगा या नहीं होगा, दो ही ऑप्शन होते हैं उसमें। तो आप इस प्रकार से एक बार चेक करके, अगर आपके पास में फ़ोन पे, पेटीएम वगैरह इस प्रकार की है तो आप, मैं तो आपको सलाह यही दूँगा कि आप यूपीआई पेमेंट करें ताकि आपको पेमेंट फंसने में कोई प्रॉब्लम ना हो।
इसके बाद में ये सारा पेमेंट करने के बाद आपका पूरा कंप्लीट प्रोसेस हो गया है application form का, और इसमें आपने कंफर्मेशन पेज प्रिंट लेना है। तो ये कंफर्मेशन पेज पिछले साल का है, मैं यहाँ पर आपको जो दिखा रहा हूँ ये पिछले साल का कंफर्मेशन पेज है। तो इसमें ये मैं आपको सैंपल के लिए दिखा रहा हूँ। इस प्रकार का एक पेज का कंफर्मेशन पेज आएगा, वो आपने यहाँ पर प्रिंट लेना है। तो इस प्रकार से आप कंफर्मेशन पेज प्रिंट ले सकते हैं। अभी मैं आपको बताने वाला था कि आपने अंगुलियां और अंगूठा कैसे लगाना है, तो मैं इसका एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। ये काफ़ी लंबा हो गया, फोटो वगैरह के लिए, सिग्नेचर के लिए और थंब इंप्रेशन वगैरह के लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो ये काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है, ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इस प्रकार से आप डिटेल्स फिल कर दें। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं आपके कमेंट्स ज़रूर पढ़ूंगा, और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट्स में ज़रूर लिखें, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट्स का रिप्लाई देने की। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।